हेलो एवरीवन, ये है vandyke की two percent kojic acid face cream. और जब भी आप किसी न्यू ब्रांड के प्रोडक्ट को परचेज़ करने जाते हैं तो आपको ज़रूरी है कि उस प्रोडक्ट का रिव्यू जान ले, ताकि आपको पता चल जाए कि वो प्रोडक्ट आपके स्किन टाइप के अकॉर्डिंग है या नहीं है, या फिर आपकी स्किन पर सूट करेगा या नहीं करेगा। तो ये एक न्यू ब्रांड है vandyke और इस क्रीम का नाम है zero point two percent kojic acid face cream. यहाँ कुछ ऐसा मेंशन नहीं है कि ये डे क्रीम है या नाइट क्रीम है, तो ये आप मॉर्निंग एंड नाइट दोनों टाइम यूज़ कर सकते हैं। एंड कुछ इस तरह के आउटर पैकेजिंग में ये आपको मिल जाता है। ये आपको ऑनलाइन शॉपिंग करने पर मिल जाएगा। मैंने इसे परचेज़ किया था इंस्टाग्राम की कुछ रील्स को देखकर एंड आफ्टर that मैंने इसे परचेज़ किया अमेज़ोन से, बट ये फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन, पर्पल सभी शॉपिंग वेबसाइट पर अवेलेबल है। एंड अगर बात की जाए इसके आउटर पैकेजिंग की, तो इसके आउटर साइड में पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है, इसके इंग्रेडिएंट लिस्ट एंड इसका प्राइस। तो अगर प्राइस की बात करें तो इसका price five hundred ninety nine rupees है, लेकिन मुझे ऑनलाइन शॉपिंग करने पर ये थ्री फिफ्टी रुपीज़ में मिल गया। एंड सेकंड अगर बात की जाए, टू इयर्स की लॉन्ग शेल्फ लाइफ आपको मिल जाती है, हंड्रेड ग्राम की क्वांटिटी आपको इस ट्यूब फॉर्म में मिल जाती है। एंड इसके आउटर साइड में मेंशन है कि ये जो क्रीम है ये डर्मेटोलॉजिकल टेस्ट अप्रूव्ड है, is safe to use है, इरिटेट करने वाली नहीं है एंड ये हाईली इफेक्टिव है। इसके अलावा इसके यहाँ पर मेंशन नहीं है कि इसके अंदर पैराबेन है या नहीं है, वीगन है या नहीं है, कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं है। सिर्फ चार ही चीज़ें मेंशन है कि डर्मेटोलॉजिकल टेस्ट अप्रूव है, सेफ सेफ है, बिल्कुल इरिटेट नहीं करेगी एंड ये इफेक्टिव है। एंड अगर बात की जाए कि इसमें यहाँ मेंशन है कि आप इसे दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं, मॉर्निंग में एंड नाइट में, जब भी आप अपना स्किनकेयर रूटीन करते हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट लिस्ट अगर आप देखकर कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करते हैं तो यहाँ इस स्क्रीन पर आपको शो हो जाएगा, तो पॉज करके आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चले हैं। तो इंग्रेडिएंट लिस्ट यहाँ पर बहुत ज़्यादा लंबी है, अगर मैं पढ़ूँगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। एंड इसके साथ साथ कुछ बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे थोड़ी थोड़ी डाउटफुल लगती है, जिसके बारे में मैं इतना ज़्यादा क्लियरली नहीं कह सकती, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी इफेक्टिव चीज़ें भी हैं जिसके बारे में मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ। इसके अंदर एक्वा है, कोकोआ है एंड इसके साथ साथ इसके अंदर नायासिनामाइड है जो कि विटामिन बी होता है एंड इसके साथ साथ इसके अंदर glaycolicacid डाला गया है, विटामिन सी डाला गया है एंड इसका जो मेन की इंग्रेडिएंट है वो है kojicacid, जो कि काफ़ी इफेक्टिव होता है आपके स्किन के स्कार्स को ख़त्म करने के लिए, Face पर जो हमारी discolouration प्रॉब्लम हो जाती है उसको इवन टोन बनाने के लिए एंड साथ ही साथ हमारी स्किन पर हाइपर पिगमेंटेशन हो जाती है उसको रिड्यूस करने के लिए, रिंकल्स को ख़त्म करने के लिए एंड हमारी स्किन को यूथफुल ग्लो देने के लिए। तो अगर इंग्रेडिएंट इसके मेन की इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है हमारी स्किन को एक ग्लो एंड ब्राइटनिंग इफेक्ट देने के लिए। एंड इसके साथ साथ इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट है उनकी क्वांटिटी भी दी गई है, तो यहाँ पर मेंशन है कि कौन से इंग्रेडिएंट कितनी कितनी क्वांटिटी के इसके अंदर ऐड किए गए हैं। नायासिनामाइड इसके अंदर ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट है एंड अल्फा एर्ब्यूटिन इसके अंदर ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट है, vitamin C ten percent, salicylic acid इसके अंदर टू परसेंट है, हाइड्रोनिक एसिड इसके अंदर टू परसेंट है, पीजीए इसके अंदर टू परसेंट है, retinol zero point three percent, A H A B H A ten percent, multi peptide ten percent, स्क्वेलिन इसके अंदर हंड्रेड परसेंट है, vitamin C, E, ferulic acid sixteen percent and rosehip oil इसके अंदर है थ्री परसेंट। तो इसके जो इंग्रेडिएंट यहाँ मेंशन है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव लग रहे हैं, लेकिन जो इसके इंग्रेडिएंट है वो क्लियरली डिफाइन करते हैं अकॉर्डिंग टू my experience कि ये ऑयली स्किन वालों के लिए नहीं सूटेबल है। मैंने इसे यूज़ भी किया है, यूज़ करने के बाद जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं आपको बताऊं तो ये ऑयली स्किन वालों के लिए मुझे नहीं लगता कि सूटेबल है। ये ड्राई स्किन वालों के लिए सबसे बेस्ट प्रोडक्ट है। सेकंड, ये विंटर के लिए बहुत बेस्ट है। अगर आप विंटर में अच्छी खासी ऑयली स्किन भी ड्राई हो जाती है एंड ड्राई स्किन वालों की तो मोर देन ड्राई हो जाती है, तो विंटर में तो हंड्रेड परसेंट ये वर्क करने वाला है। समर्स में इसे ऑयली स्किन वाले बिल्कुल यूज़ ना करें, ड्राई स्किन वाले या फिर कॉम्बिनेशन स्किन वाले इसे यूज़ कर सकते हैं and this is best. And अगर बात की जाए कि ये आपके स्किन पर जो है डार्क स्पॉट्स होते हैं, डार्क स्कार्स होते हैं, पिगमेंटेशन उसको रिड्यूस कर देता है। कुछ फिफ्टीन डेज़ के बाद आपको अपने स्किन के अंदर चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। एंड अब बात करते हैं इसके टेक्सचर की। इसका टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है और मैंने इसे दोनों टाइम यूज़ किया है, मॉर्निंग में भी एंड इवनिंग में भी। तो इसको यूज़ करने के बाद जो इसका टेक्सचर है वो थोड़ी स्किन में मसाज करने के बाद एब्जॉर्ब होता है। थोड़ी सी मसाज आपको करनी पड़ती है, उसके बाद आपकी स्किन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है। एंड इसको यूज़ करने के सडनली आपको दिखता है कि आपकी स्किन पर एक ब्राइटनिंग सा इफेक्ट आ गया है। एंड ये बिल्कुल वाइट कास्ट नहीं छोड़ता है, चिपचिपा बिल्कुल नहीं है, स्टिकी नहीं है, ग्रीसी नहीं है। सेकंड, इसकी जो फ्रेगनेंस है वो मुझे बहुत ज़्यादा attractive and mild soothing fragrance लगी। एंड इसको यूज़ करने के लिए आपको जस्ट अपने Face पर इसका थोड़ा सा अमाउंट लेना है फिंगर की हेल्प से, उसके बाद आप मसाज कर लिए, एब्जॉर्ब हो जाएगा एंड लीव it. उसके बाद आप कुछ भी अपना skincare जैसे कुछ मेकअप वेकअप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और अदरवाइज़ कंपनी का क्लेम करना है कि जब भी आप ये वाला Face cream लगाते हैं इसके बाद आपको एस पी एफ फिफ्टी ज़रूर लगाना है अगर आप दिन में इसे यूज़ करें। अगर आप इसे नाइट में, इवनिंग में यूज़ करें तो आप एस पी एफ नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा, लेकिन अगर आप दिन के टाइम पे यूज़ करें तो please S P F fifty ज़रूर लगाएं। सो, तो ये था मेरा होनेस्ट रिव्यू कि मैं अगर इसमें से आपको रिकमेंड करूँ या नहीं। तो बिल्कुल ड्राई स्किन वालों के लिए, विंटर के लिए, कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए मोस्ट रिकमेंडेड है, बट ऑयली स्किन के लिए मैं इसे ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर सकती एट the till मैंने जो एक्सपीरियंस किया है। सो, तो मेरी तरफ से रिकमेंडेड है ओनली ड्राई स्किन वालों के लिए and this is effective. Use करने के बाद बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। और तो ये मेरा होनेस्ट रिव्यू था। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thank you for watching. Bye bye, take care.